नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का News18 नेटवर्क के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। आपके साथ मैं हूं अपर्णा मौजम और मेरे साथ है मेरे सहयोगी पुनीत मिश्रा।
नमस्कार।
और आज हम आज की बहुत बड़ी खबर पर बातचीत करने के लिए आपके सामने रूबरू हो रहे हैं और ये बड़ी खबर है One Nation One Election, जो आज मोदी सरकार ने जिसके प्रस्ताव को हरी झंडी दिखा दी है, मंजूरी दे दी है। और अब इसी सत्र में, शीतकालीन सत्र जो अगला सत्र होना है पार्लियामेंट का, उसमें इस बिल को लेकर आएगी सरकार और साथ ही मंशा यह है कि इसी कार्यकाल में इसे लागू भी कर दिया जाए। One Nation One Election, एक देश एक चुनाव, इससे इतर विस्तार से इसका मतलब क्या है, कैसे इसे लागू किया जाएगा, इससे क्या कुछ असर पड़ेगा आपके हमारे जीवन पर, ना सिर्फ चुनावों की व्यवस्था पर बल्कि आपके और हमारे जीवन पर भी क्या असर पड़ेगा और क्या इसे लागू करवा पाना वाकई सरकार के इरादों के जितना ही आसान नजर आ रहा है। इस पर हमें पूरी डिटेल से हमें बातों को समझाएंगे पुनीत, हमारे सहयोगी पुनीत। लेकिन पहला सवाल वही, आम भाषा में सरल अंदाज में आम जनता के लिए कि क्या है ये one nation one election?
देखिए, One Nation One Election मतलब एक राष्ट्र एक चुनाव, एक देश में एक ही बार चुनाव हो। हमारे यहाँ पाँच साल में चुनाव होते हैं, लेकिन लोकसभा के अलग होते हैं, विधानसभा के अलग होते हैं, लोकल बॉडीज़ के अलग होते हैं। तो ये चुनाव जैसे कि, और सबसे बड़ी बात क्या है कि हमारे देश में पाँच साल में एक बार चुनाव भले ही हम कहते हैं कि होते हैं, लेकिन दिलचस्प ये है कि हर साल कहीं ना कहीं चुनाव हो रहा होता है और चुनाव आयोग पूरे वक्त जो है वो बिजी नज़र आता है, उसकी तैयारियों में बिजी आता है, नज़र आता है।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात कि ये जब चुनाव बार बार, सरकार की तरफ से ये दलील है कि जब ये चुनाव बार बार होते हैं तो इससे विकास के काम रुकते हैं। मसलन मान लीजिए कि मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव है, विधानसभा चुनाव के बाद नई सरकार बन गई, उसको काम करना है, विकास के काम करना है, लेकिन फिर लोकसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लग जाती है, फिर वो आचार संहिता लग जाती है तो विकास के काम जो है वो प्रभावित हो जाते हैं।
हम्म।
उसके बाद फिर निकाय चुनाव होने हैं, लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन होने हैं, उसमें आचार संहिता लग जाती है तो वहाँ विकास के काम प्रभावित होने लग जाते हैं और ऐसे करके एक लंबा वक्त बीत जाता है। और इसकी वजह से जो काम, जो हमारे यहाँ सबसे बड़ी समस्या क्या है कि कोई चीज़ मियाद एक तय की गई है कि इत, ये अगर कोई ब्रिज ही बनाना है तो उसको दो साल में कंप्लीट करना है, लेकिन वो कंप्लीट नहीं हो पाता और उसके पीछे कहीं ना कहीं विकास के कार्य, कार्यों का लेट होने के पीछे इलेक्शन और उसकी जो आचार संहिता जो लगती है वो भी एक बड़ी वजह मानती है सरकार।
हम्म।
इसलिए न केवल नरेंद्र मोदी, शिवराज सिंह चौहान भी इसको लेकर बहुत पहले ये कह चुके हैं कि one one nation one election जो है वो होना चाहिए, एक राष्ट्र है तो एक ही चुनाव होना चाहिए।
हम्म। एक राष्ट्र है तो एक ही चुनाव होना चाहिए। किस तरह से आचार संहिता के चलते काम प्रभावित होते हैं, आपके और हमारे क्षेत्र में योजनाएं सफर करती हैं, वो तो हम देखते भी आ रहे हैं। मध्य प्रदेश का एग्जाम्पल बहुत सही आपने भी दिया पुनीत, क्योंकि दिसंबर में सरकार बन जाती है, लेकिन उसके बाद जब आगे लोकसभा चुनाव होते तो फिर आचार संहिता के चलते काम नहीं हो पाते हैं और फिर नई सरकार बनती है देश में, उसके बाद का काम वापस शुरू होते हैं, तो ये प्रोसेस कहीं ना कहीं स्लो हो जाता है।
खर्चा की भी एक सरकार ने बहुत बड़ी एक पॉइंट उठाया है कि खर्चा भी कम होगा, क्योंकि चुनाव होते हैं जाहिर तौर पर जो पूरी मशीनरी का इस्तेमाल होता है तो खर्चा भी होता है, सरकारी संसाधनों का जो है वो जो सदुपयोग भी हो पाएगा या कहें कि उपयोग भी उसका बेहतर तरीके से हो पाएगा।
बिल्कुल बेहतर तरीके से हो पाएगा और ज़ाहिर सी बात है कि खर्चा तो बहुत होता है, बहुत सारी तैयारियां करनी पड़ती हैं चुनाव को लेकर। लेकिन एक चीज़ और है, चुनाव जब भी आते हैं तो अपर्णा मतलब एक लोकतंत्र का त्यौहार है ना ये, और त्यौहार में हर किसी की भूमिका होती है।
हम्म।
और आप समझिए कि सबसे बड़ी बात यह है कि चुनाव जब होते हैं तो बहुत सारे लोगों को रोजगार मिलता है।
हम्म।
ये रेगुलर रोजगार नहीं है बल्कि चुनाव के चलते रोजगार मिलता है, चाहे वो पोस्टर लगाने का काम हो, प्रचार करने का, बहुत सारी चीज़ें, बैंड वाले, सब रैलियों का अरेंजमेंट, मतलब सारी बहुत एक बहुत बड़ा बिजनेस है और बहुत सारी कैटेगरीज को ये रिप्रेजेंट करता है।
हम्म। रैलियों का अरेंजमेंट,
तो इसके ऊपर भी जाहिर सी बात है कि वन नेशन वन इलेक्शन होगा तो जाहिर सी बात है इसके ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ने वाला है।
हम्म।
आ, लेकिन इससे इधर अगर बात की जाए तो देखिए, सरकार पहले से ये आ, बोलती आई है कि हमको करवाना है। 2014 में ही सरकार ये वन नेशन वन इलेक्शन की बात, और bjp की तरफ से तो ये अपने घोषणा पत्र में कहा गया था कि एक राष्ट्र एक चुनाव होना चाहिए। और इसके बाद लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री ने भी कहा कि एक राष्ट्र एक चुनाव होना चाहिए और ये देश के लिए ज़रूरी है। उन्होंने बताया कि विकास को बार बार चुनाव होना विकास की रूप, विकास को बाधा, विकास में बाधा डालते हैं, तो इसलिए एक राष्ट्र एक चुनाव होना चाहिए। इसी के लिए आपको बता दें कि बीते साल कमेटी बनाई गई थी।
हम्म।
पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में ये कमेटी बनाई गई थी और इस कमेटी ने काम किया है, रिसर्च की है, लोगों से बातचीत की है, एक्सपर्ट से जाना है। आ, कई ऐसे देश जहां पर एक रा, एक राष्ट्र एक चुनाव की जो परंपरा या कह लें कि जो नियम है उसका पालन किया जाता है, उसकी स्टडी की है और उसके बाद एक रिपोर्ट दी है जो 18,000 पन्नों से ज़्यादा की रिपोर्ट है। ये राष्ट्रपति को मार्च में दे दी गई थी और इसके बाद सरकार की तरफ से इसे अप्रूवल कैबिनेट में अब दे दिया गया है। अब इसके आगे की रास्ता रास्ता जो है वो बड़ा मुश्किल होने वाला है।
अच्छा पुनीत, ये क्योंकि हमारे जो एमपी के दर्शक हैं वो सोच रहे होंगे कि 2023 में तो उनके यहाँ विधानसभा चुनाव हुए हैं और अब जो पाँच साल बाद उनके यहाँ वापस राज्य में चुनाव का नतीजा नंबर आएगा, 24 में देश के इलेक्शन हुए हैं, तो ऐसे में वन नेशन वन इलेक्शन को कैसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा, कब होंगे चुनाव, इसको लेकर जरा।
हम्म। हम्म। देखिए देखिए बात यह है कि जो सिफारिशें की गई हैं और जो सुझाव दिए गए हैं पैनल की तरफ से, वो सुझाव पहले मैं आपको बता देता हूं, फिर आ, हम आगे बात करेंगे। जैसे सभी राज्य विधानसभाओं का कार्यकाल अगले लोकसभा या चुनाव यानी कि 2029 तक बढ़ाया जाए।
अच्छा, ठीक है।
पाँच साल बाद लोकसभा के होने हैं।
यानी कि 28 में अगर एमपी के एग्जाम्पल से ही हम समझ लेते हैं, सही रहेगा कि एमपी में 2028 में होने चुनाव, लेकिन उसके कार्यकाल को बढ़ाकर एक साल और 2029 कर दिया जाएगा। जी
हाँ, और मान लीजिए कि अगले साल किसी राज्य में चुनाव होने और अगले साल अगर उस राज्य में चुनाव होते हैं और अगर उस उसके पहले ये पास हो जाता है तो फिर उस राज्य में चुनाव नहीं होंगे और दो में चुनाव होंगे।
हाँ। हम्म।
तो मतलब वो तीन तीन साल का जो समय रहेगा 2025 के बाद 25 से 26, 26 से 27, 27 से 28, 28 से 29, चार साल का समय रहेगा। तो चार साल बाद वहाँ चुनाव हो जाएंगे।
मतलब 25 में जैसे दिल्ली में चुनाव होने हैं तो उसमें क्या करेंगे?
जैसे 25 में दिल्ली में चुनाव होने हैं, तो अगर चुनाव ये पास हो जाता है और दिल्ली में चुनाव नहीं है तो फिर 2029 में चुनाव होगा, एक साथ लोकसभा के साथ चुनाव होगा।
ओके, ठीक है। हाँ हाँ।
इसके अलावा एक और सिफारिश की गई है और इसमें कहा गया है कि ये दो फेज में होना चाहिए, मतलब राज्य विधानसभा के चुनाव और लोकसभा के चुनाव दोनों एक साथ हो जाने चाहिए और उसके बाद लोकल बॉडीज जिसको हम निकाय कहते हैं उसके चुनाव होना चाहिए और वो सौ दिन के अंतराल में हो जाना चाहिए। क्योंकि देखिए चुनाव होता है, बहुत बड़ी फोर्स लगती है, कितने सारे लोग लगते हैं, कितने लोगों की ड्यूटी लगाई जाती है, सुरक्षा के लिए के लिए ड्यूटी लगाई जाती है, बूथों के लिए मशीनरी, तमाम चीज़ें चीज़ों की ज़रूरत होती है और इसके ऊपर भी काम करना बहुत एक बहुत बड़ा, आप समझ रही हैं, बहुत बड़ा टास्क है ये।
हम्म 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 सुझाव आप बता रहे थे प्रवीण जी।
हाँ, मैं आपको सुझाव बता रहा था, तो ये एक तो ये हो गया कि दो हज़ार उनतीस तक कार्यकाल बढ़ाया जाए। दूसरा, हंग असेंबली, ये अगर किसी को बहुमत नहीं है या नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाता है तो बाकी पाँच साल के कार्यकाल के लिए नए सिरे से चुनाव कराए जा सकते हैं, मतलब फिर से चुनाव कराया जाए। पहले फेज में लोकसभा विधानसभा एक साथ कराए जा सकते हैं, उसके बाद दूसरे फेज में सौ दिनों के भीतर लोकल बॉडी के इलेक्शन कराए जा सकते हैं। चुनाव आयोग लोकसभा विधानसभा स्थानीय निकाय चुनाव के लिए राज्य चुनाव अधिकारियों के परामर्श से सिंगल वोटर लिस्ट और वोटर I card तैयार करेगा, यानी कि बार बार वोटर लिस्ट के लिए जो काम करना होता है ना वो नहीं करना पड़ेगा, ये भी कहा गया। इसके अलावा एक साथ चुनाव कराने के लिए उपकरणों, जनशक्ति और सुरक्षा बलों की एडवांस प्लानिंग की, जिसका मैं अभी अभी जिक्र कर रहा था कि पूरी प्लानिंग होना चाहिए, वो उसकी भी सिफारिश की गई है।
हम्म
और ये ये जानकारी भी है कि सात देशों की चुनावी प्रक्रिया पर रिसर्च कोविंद कमेटी की तरफ से की गई और रिसर्च करने के बाद ये सारी सिफारिशें की गई हैं और अब कैबिनेट में पास हो गई है।
हम्म
कैबिनेट के बाद फिर अब इसको जाना जाना पड़ेगा लोकसभा में, राज्यसभा में, और दोनों सदनों में जब जाएगा दो तिहाई बहुमत की ज़रूरत होती है। आ, और इसके अलावा एक शर्त या ये समझ लीजिए कि एक ज़रूरत नीड जो है, पंद्रह राज्यों का इसमें समर्थन होना चाहिए, तभी इसमें अमेंडमेंट हो पाएगा।
हम्म
पंद्रह राज्यों का समर्थन होना चाहिए। इसके अलावा दो तिहाई बहुमत लोकसभा का भी होना चाहिए, राज्यसभा का भी होना चाहिए। दोनों जगह स्थिति क्या है अभी अगर राजनीतिक रूप से देखा जाए तो राज्यसभा में तो bjp को बहुमत है, लेकिन लोकसभा की स्थिति हम सभी जानते हैं, अभी अभी चुनाव हुए हैं, तो वहां से पास होना, उसके बाद फिर राज्यसभा से पास होना, उसके बाद राष्ट्रपति के पास जाना, फिर राष्ट्रपति उसके ऊपर सिग्नेचर करेंगे।
हम्म हम्म
लेकिन ये एक बहुत लंबी और काफ़ी दिनों तक चलने वाली प्रक्रिया हम कह सकते हैं। इसके लिए bjp को बहुत लोगों को साधना होगा, क्योंकि प्रतिक्रिया निकल निकल कर जो सामने आ रही हैं bjp के या आ, सरकार के मंत्री जो हैं, वो जाहिर सी बात है कि सरकार ने इसे पास किया तो वो तो कहेंगे कि बहुत अच्छी बात है ये, लेकिन विपक्ष की तरफ से आ, ये कहा जा रहा है, खड़गे जो है मल्लिकार्जुन खड़गे, उन्होंने कहा है कि ये लॉजिकल नहीं है, ये आ, मतलब ये संभव नहीं है कि एक साथ चुनाव कराए जा सकें और ये आ, आ, मुद्दे जो मूल मुद्दे हैं उनसे भटकाने की कोशिश है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
ये जाहिर सी बात है कि congress या जीतू पटवारी ने भी प्रतिक्रिया दी है, उन्होंने भी प्रतिक्रिया देते हुए यही कुछ कहा है। तो ये सारी प्रतिक्रियाएं जाहिर सी बात है आनी है, लेकिन अब ये देखना होगा कि बहुत सारे दल हैं, congress के अलावा भी अन्य दल हैं, उनकी क्या सोच रहती है।
हम्म।
अगर जब जब सरकार इसको, क्योंकि शीतकालीन सत्र बस आने वाला है, शीतकालीन सत्र में अगर सरकार ये लेकर आएगी तो उसके ऊपर किस प्रकार की चर्चा होती है और वो सारी चीज़ें फिर निकल कर बाद में सामने आएगी।
हम्म।
लेकिन ये राह जो है ये अब अभी तक तो हो गया, कमेटी बना दी, कमेटी बना दी आपने, कमेटी ने अपनी रिपोर्ट तैयार की, रिपोर्ट तैयार करके राष्ट्रपति को सौंप दी, आपने कैबिनेट में पास भी कर दिया, कैबिनेट में पास होने के बाद अब बिल लेकर भी आ जाएंगे, लेकिन असल लड़ाई इसके बाद से शुरू होने वाली है।
तो अभी असली लड़ाई अब शुरू होगी। ये ट्रेलर था, पिक्चर का क्लाइमेक्स क्या निकल कर आता है वो देखना होगा। लेकिन वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर आपकी राय क्या है? क्योंकि देखिए, ये आप और हम बखूबी जानते हैं कि विधानसभा के लिए जब हम वोट डालते हैं तो हमारे मन में क्या चल रहा होता है, लोकसभा के लिए जब हम वोट डालते हैं तो हमारे मन में क्या चलता है, या लोकल बॉडीज के इलेक्शन जब होते हैं हमारे आसपास तो हम किस आ, सोच के साथ अपना वोट कास्ट करते हैं। ये ये बिल्कुल
ये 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 देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि लोकसभा और राज्यसभा के, माफ़ कीजिएगा, विधानसभा के जब चुनाव एक साथ होंगे तो एक व्यक्ति को वोट तो <laughs> करना है दोनों अलग-अलग, लेकिन सोचना फिर अलग-अलग तरीके से पड़, पड़ेगा कि किसे उसे, हाँ एक ही समय में, हाँ और हाँ, हाँ उसके बाद सौ दिन बाद, मतलब आप समझ लीजिए कि सौ दिन मतलब तीन साढ़े तीन महीने में फिर से इलेक्शन है लोकल बॉडीज़ के, तब आपको उस तरीके से तैयार होना पड़ेगा।
एक ही समय में दो अलग-अलग सोच लेके आगे बढ़ना होगा।
एक चीज़ और कि देखिए, ऐसा नहीं है कि पहली बार, ऐसा नहीं है कि पहली बार ऐसा वन नेशन वन इलेक्शन की बात है। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ बावन, सत्तावन, बासठ और सड़सठ में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ हुए थे, ठीक।
हम्म।
और हाँ, अड़सठ और उनहत्तर में कई विधानसभाएं जो हैं वो समय से पहले भंग कर दी गई थी, तो थोड़ा सा मामला गड़बड़ा गया।
अच्छा।
समय से पहले भंग कर दी गई तो फिर वो पाँच साल का जो सर्कल है वो दूसरी तरफ चला जाता है।
हाँ।
तो ऐसा ही हुआ। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तर में लोकसभा भी भंग हुई और इस वजह से एक देश एक चुनाव की परंपरा जो है, जो चल रही थी शुरुआत से, फिर उसके बाद उसमें बदलाव आता चला गया और ऐसा होता चला गया। कई राज्यों में ऐसा हुआ है, कई बार हुआ है।
हम्म। तो अब ये देखना होगा कि सरकार किस तरह से इस पर आगे बढ़ती है पार्लियामेंट के अंदर और वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर। वापस मैं आ रही हूँ उसी बात पर कि आपके मन में क्या सवाल है, क्या राय है, आपका सोचना क्या है, जरूर बताएं। इस वीडियो को देखते समय इस वीडियो को शेयर भी कीजिए और अपनी राय जरूर हमारे साथ शेयर कीजिएगा। पुनीत, अब मुझे फिलहाल दीजिए इजाजत।
धन्यवाद।